Asalam O Allakum everyone, welcome back. आज हम बना रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से spaghetti. इसके लिए आपने एक देगची ले लेनी है जिसमें आपने spaghetti को सबसे पहले बॉईल करना है। एक जग पानी लेने के बाद एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल लें। इसके बाद स्पैगेटीज़ डाल लें और मीडियम फ्लेम पे इसे पका लें। ये थोड़ी देर बाद नरम जब पड़ जाएंगी तो आपने हाथों की मदद से या किसी चम्मच की मदद से इसको पूरा डिप कर लेना है। इससे क्या होगा कि ये टूटेंगी नहीं। अगर आप तोड़ के डालेंगे तो स्पैगेटीज़ जो हैं टूटी हुई अच्छी नहीं लगती हैं। तो आपने इसको इसी तरह से करना है जैसे कि मैं बता रही हूँ। बीस मिनट तक बॉईल करें। बीस मिनट बाद आपने क्या करना है, एक छन्नी में इसे छान लेना है और छानने के बाद आपने इसे पानी से अच्छे से धोना है और दो चम्मच ऑयल लगा के रख देना है ताकि ये आपस में चिपके ना, क्योंकि जब तक हमारा मसाला बनेगा तब तक ये चिपक सकती हैं। देख लें कितनी नरम है। इसके बाद हमने क्या करना है, मसाला तैयार करना है। ऑयल ले लिया है, एक चौथाई कप के करीब ऑयल गर्म कर लिया है। इसमें शामिल कर लेते हैं कुछ प्याज़ें। प्याज़ें मैं ले रही हूँ तकरीबन दो मीडियम साइज़ की प्याज ले रही हूँ। ये स्पैगेटीज़ जो है हम desi style में बना रहे हैं, यानी कि अपने ख़ुद के स्टाइल में। इसमें हम डालेंगे घर के कुछ मसाले जिससे इसका टेस्ट दोबाला हो जाएगा। अगर आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे तो आपको यकीनन बहुत पसंद आएगी क्योंकि ये बहुत ही मज़े की बनेगी। एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसके अंदर की कचैन ख़त्म हो जाए। वैसे जितनी भी चाइनीज़ डिशेस होती हैं उनमें जो है मसाले कम डलते हैं, लेकिन हम लोग बना रहे हैं desi style में, इसलिए हम डाल रहे हैं थोड़े से अपने देसी मसाले जो इसका मज़ा दोबाला कर देंगी। अब शामिल कर लेते हैं हम कीमा। कीमा मैंने बीफ का लिया है, पाव के करीब कीमा है। आप मटन ले सकते हैं, चिकन का कीमा भी ले सकते हैं। अगर आप कीमा नहीं लेना चाहते तो चिकन की क्यूब्स भी ले सकते हैं, लेकिन बोनलेस जो आप लेना चाहें वही लें। अब इसे भूनेंगे जब तक कि हमारा कीमा अच्छे से भुन रहा है। भुनते भुनते ये कलर भी चेंज करता है और कीमे की खासियत ये है कि भुनते भुनते ही पकता है। दस मिनट इसे आप भूनेंगे। उसके बाद इसमें शामिल करेंगे एक कप के करीब टमाटर का पेस्ट, यानी दो मीडियम साइज़ के टमाटर को अच्छे से ग्राइंड करके उसका मैंने पेस्ट बना लिया था बग़ैर पानी डाले। अब इसे थोड़ा सा भून लेते हैं। टमाटरों में अक्सर कचैन रह जाती है तो हमने इससे कवर करना है ताकि इसके अंदर की जो है स्मेल वगैरह कचैन वगैरह ख़त्म हो जाए। तकरीबन दस मिनट हमने मीडियम फ्लेम पे इसे पका लिया है। अब टमाटर और जो कीमा है अच्छे से पक चुका है। यहाँ पर अब हम शामिल करते हैं कुछ मसाले। नमक डालते हैं हस्बे ज़ायका, मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच। लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच। इसके अलावा डाल लेते हैं हम चाट मसाला दो चम्मच के करीब। काली मिर्च डाल लेते हैं आधा चम्मच। और अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब जैसे कि मैंने बताया कि हम desi style में बना रहे हैं तो आप चाहें तो इसमें मिर्चों की मिकदार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। चाट मसाला जो है बहुत ही मज़ेदार होता है, तो मैं तो हर डिश में डालना पसंद करती हूँ क्योंकि ये मेरा होममेड है, बाज़ार के मसाले नहीं इस्तेमाल कर रही हूँ। सिरका डाल रही हूँ, दो बड़े चम्मच के करीब सिरका ऐड कर लिया है। सिरका नहीं है तो लेमन डाल लें। यहाँ पर सोया सॉस डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच के करीब। इसके अलावा डालेंगे हम चिली सॉस तकरीबन दो बड़े चम्मच।
इसके अलावा आप चाहें तो केचप वगैरह भी ऐड कर सकती हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रही हैं तो आप चिली सॉस वगैरह ना डालें, आप बच्चों के लिए केचप ऐड कर सकती हैं। अब इसे पाँच मिनट मज़ीद पका लेते हैं। यहाँ पर शामिल कर रही हूँ गाजर। तकरीबन मेरी गाजर है सौ ग्राम, या फिर आप हिसाब लगा लें एक कप के करीब। दो मीडियम साइज़ की गाजर को मैंने कट कर लिया था। बंद गोभी है, आधी बंद गोभी को मैंने कट कर लिया था, तकरीबन दो प्याली के करीब बंद गोभी बन गई है। बंद गोभी और गाजर को पहले डालेंगे और इन्हें पकाएंगे तकरीबन पाँच मिनट तक, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जो होती हैं थोड़ी सख्त होती हैं। मैं चाह रही हूँ कि थोड़ी नरम पड़ जाए, फिर हम डालें इसमें शिमला मिर्च। शिमला मिर्च पहले नहीं डालते हैं क्योंकि उसका क्रंच ख़त्म हो जाता है, और शिमला मिर्च का अगर क्रंच ख़त्म हो जाए तो वो बिल्कुल भी मज़े की नहीं लगती है। लेकिन अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, मुझे पसंद नहीं है इसलिए मैं डालूँगी इसको थोड़ा नरम पड़ने पे। गाजर और बंद गोभी जैसी ही मेरी नरम पड़ जाएगी मैं इसमें शिमला मिर्च डाल दूँगी। तकरीबन दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्चों को मैंने बारीक कट कर लिया था। spaghetti बना रहे हैं, इसलिए सारी जो मैंने सब्जियां हैं लंबी लंबी कट की हैं ताकि उसी की शेप की लगें, तो खूबसूरती भी तभी आती है जब सेम स्टाइल में कट हुई हुई हों। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, स्पैगेटीज़ डाल देनी है उबली हुई। देखें ये बिल्कुल भी नहीं जुड़ी क्योंकि मैंने इसमें दो चम्मच ऑयल डाल के इसे रखा था। अब इसे मिक्स करेंगे दो चम्मच की मदद से। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, छोटा सा बेल आइकन होगा उसे प्रेस करें ताकि जैसी मैं न्यू वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन आए। ऐसी ही मज़े मज़े की बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने ऑलरेडी अपलोड करके रखी हुई हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें। लीजिए हमारी desi style spaghetti तैयार है। Thanks for watching. अल्लाह हाफ़िज़।